ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग, शुभ गुरुवार, हैप्पी थर्सडे। आप सभी को गुरुवार की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आइए इस नए दिन की प्यारी सी शुरुआत करते हैं। आइए अपने बाबा के आशीर्वाद से इस दिन को शुरू करते हैं और आइए बाबा का धन्यवाद करते हैं। बाबा के श्री चरणों में बैठकर इस दिन की प्यारी सी शुरुआत करते हैं, प्यारे से ख्यालों के साथ, बाबा के दीदार के साथ, अपने परिवार के साथ और नई खुशियों के साथ। कहते हैं हम जो पढ़ते हैं, जो सुनते हैं, जो देखते हैं, वही हम सोचने भी लगते हैं, वही हमारे ख्यालों में चलने लग जाता है। होता है ना ऐसा? कहीं से कुछ सुना, वो सोचकर बार बार उसे रिपीट करते हैं हम लोग। कहीं कुछ देख लिया, वो भी हमारे दिमाग में चलने लग जाता है, है ना? तो जब ऐसा होता ही है तो क्यों ना वो देखा जाए जिसे सोचने से, जिसे ख्यालों में रखने से हमें संतुष्टि मिलती हो, खुशी मिलती हो, आनंद का अनुभव होता हो। वो देखना और सोचना ही क्या है जिसे सोचने से हम घबरा जाएं या फिर जिसे सोचने से हमारा मन ही अशांत हो जाए। सोचना और देखना वो है जिसे सोचने से, जिसे देखने से, जिसे सुनने से हम खुश रहें, हमारा चित्त खुश रहे, है ना? क्योंकि जब जो चीज़ चित्त में बैठ जाती है वो चिंतन का हिस्सा बन जाती है, फिर हम उसे ही चिंतन में ले आते हैं, बार बार सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं। इसलिए अगर कुछ सोचना ही है, बार बार किसी चीज़ को याद करना ही है, तो क्यों ना वो भगवान से जुड़ी हो, वो अच्छी चीज़ों से जुड़ी हो, क्योंकि जैसा सोचोगे वैसा ही आप फील करते जाओगे, है ना, कि ऐसा हो रहा है। तो आइए वो सोचते हैं, वो देखते हैं, वो सुनते हैं जो अच्छा है, सच्चा है और हमारे लिए बहुत अच्छा है। क्योंकि आज की लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें, हमारे जो हौसलों को भी गिरा सकते हैं, लेकिन नहीं, हमें क्या करना है, अच्छी चीज़ की तरफ भागना है, वो पकड़नी है जो हमारे लिए बेहतर है और हमें बेहतरीन देने वाली है, जिसे पढ़कर, जिसे सुनकर, जिसे देखकर हम अपने लिए और सबके लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं। और कभी भी अगर आपके मन में किसी दूसरों की सेवा का भाव आ जाए ना, तो ये सोचिए कि बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दूसरों के लिए वही सोचते हैं जिनके दिल में दया, दिल में प्रेम होता है, जिन पर साईं का आशीर्वाद होता है।
दूसरों की फ़िक्र करना, ये बहुत अच्छी बात है। तो चलिए आइए मिलकर आज का दिन प्रार्थना के साथ बाबा को धन्यवाद करते हुए शुरू करते हैं। हे देवाधिदेव साईनाथ, बाबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमें वो सब कुछ दिया जिसे पाकर आज हम संतुष्ट हैं, जिसे पाकर आज हमें किसी भी प्रकार की कोई भी लालसा नहीं है। बाबा हम बहुत बहुत खुश हैं। हमारे जीवन का हर एक पल खूबसूरत है। हमारी सफलता, हमारे कार्य, सब कुछ हमारे बहुत निकट है। हम उस हर चीज़ को पालेंगे जिसके लिए आपसे प्रार्थना की है और जिस चीज़ पर आपका आशीर्वाद है, जो आपने हमारे लिए बेहतर बनाई है। देवा, हम सबूरी भी कर लेंगे, बस आपका साथ, प्यार और आशीर्वाद जब हमारे साथ होगा तो हर चीज़ संभव हो जाएगी। इसलिए सभी बाबा से प्रार्थना में यही कहें कि देवा, अपना आशीर्वाद, अपना साथ बनाए रखना, रहम करना, दया करना बाबा, और हम सबकी श्रद्धा की लाज रखना देवा। और आप अपने जीवन के प्रति कभी भी चिंता नहीं करना। जितने जितने ज़्यादा बाबा के करीब जाते जाओगे उतने ही निखरते जाएंगे हम, उतने ही बदलते जाएंगे हम। क्योंकि कहते हैं ना कि पिता तो अगर प्यार के सागर हो ना तो बच्चे भी प्रेम से भरपूर होते हैं। और हमारे माता पिता, भाई, सखा, जो भी रिश्ता आपका बाबा से है, तो जितने बाबा के करीब जाओगे उतने ही बदल जाओगे, वैसे बन जाओगे जैसे आप चाहते हो, वैसा होने लगेगा जैसा आप चाहते हो। आपका कर्म, आपका भाग्य बदलेगा। ठीक है, हमें अच्छे कर्म करने हैं, अपनी तरफ से कभी भी वो गलत कार्य नहीं करना जिसे करने से किसी को तकलीफ़ मिले, किसी का बुरा हो, किसी की लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो। ठीक है, अपनी तरह है। और कोई अच्छा समझे या ना समझे, कोई आपको बेहतर कहे या ना कहे, एक चीज़ याद रखना, आपने अच्छा किया है ये आपको पता है और आपके भगवान को पता है। आपने किसी भी प्रकार से कोई गलत भाव से काम नहीं किया, आपको पता है, आपके भगवान को पता है। तीसरा व्यक्ति सिर्फ आपको जज करता है, आपको सही या गलत बताता है, लेकिन आपका मालिक अगर जानता है कि आप सच्चे हो तो आपको किसी से घबराने या डरने की कभी कोई ज़रूरत नहीं है। आपने गलत किया नहीं, आपको किसी चीज़ का डर नहीं।
क्योंकि सच्चाई में भय की जगह नहीं होती। जहाँ पर सच होता है ना, वहाँ पर कोई डर नहीं होता। आप सच्चे हो, आप बस अपने कार्य पर ध्यान दो, कोई कुछ भी कहे उससे कोई मतलब नहीं। बस सुबह शाम उठते बैठते साईं साईं का नाम जाप करते रहिए, बाबा का धन्यवाद करते रहिए। सुबह उठे तो साईं का धन्यवाद किया, शाम को सोने से पहले रात को फिर बाबा का धन्यवाद किया। कोई कार्य हुआ तो बाबा का, कोई कार्य नहीं हो पाया तब भी धन्यवाद किया कि साईं तुम जो करोगे वो अच्छा करोगे। बस ये विश्वास ही भक्त को भगवान के करीब लेकर के जाता है। तो चलिए अब हम प्रार्थना शुरू करते हैं। जिन लोगों के लिए आज की प्रार्थना की जा रही है उनके नाम श्री साईं चरणों में रखते हुए आज की प्रार्थना को शुरू करते हैं। तो आज की प्रार्थना के जो नाम है वो मैं बाबा के चरणों पर रखती हूँ, इस विश्वास से कि बाबा हमारी श्रद्धा की हमेशा लाज रखते हैं, आगे भी रखेंगे। हमें अपने बाबा पर पूरा भरोसा है। तो आज की प्रार्थना के नाम हैं बच्चा हर्षित, नरेंद्र शर्मा जी, शंकर देव जी एंड संचिता जी, भूमि बच्चा, बच्ची परी एंड बच्ची बेबो, जसवंत जी एंड पूर्णिमा जी, दीपक देशमुख जी, विरांश जी, सुरेश कुमार साहू जी, सिबाती साहू जी, मिंटू चौधरी जी, आलिशा जी एंड ऑल फैमिलीज़। हे देवा बाबा, सबकी श्रद्धा की लाज रखना, सबकी लाइफ में खुशियाँ हों, सभी हेल्दी रहें, हैप्पी रहें, मुस्कुराते रहें और अपने जीवन में हर चीज़ वो पाते रहें जिस के वो हकदार हैं, जो उन्हें चाहिए, जो उनका सपना है। बाबा सबका सपना पूरा हो, मेरी आपके श्री चरणों में यही प्रार्थना है। तो बच्चे हर्षित पे बाबा कृपा करना, उसकी लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म होकर लाइफ में खुशियों का आगमन हो और उसके मन में जो भी संशय, जो भी कोई भी परेशानी चल रही है बाबा, वो खुशियों में बदल जाए। मेरी आपके श्री चरणों में यही प्रार्थना है। नरेंद्र शर्मा जी पर कृपा करना बाबा, उनकी सेहत, जो भी जो भी संबंधी सेहत संबंधी परेशानी है बाबा, वो जल्दी से ख़त्म होकर उनकी लाइफ में खुशियों का आगमन हो, वो स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें और आपका आशीर्वाद मिले। मेरी बाबा आपसे यही प्रार्थना है। और हमारे बीना गुप्ता आंटी जी ने एक न्यू बॉर्न बेबी बच्चे का नाम दिया था। बच्चे का नाम तो अभी नहीं हुआ है, लेकिन साईं जानते हैं वो बच्चा कहाँ है, कौन है। हम तो सिर्फ ये बोल रहे हैं कि देवा बच्चा है, लेकिन बाबा को सब मालूम है कि उस बच्चे पर कहाँ है और क्या नाम रखा जाएगा ये भी बाबा जानते हैं। तो देवा, बच्चे को बाबा बिल्कुल स्वस्थ कर दीजिए, उसका जीवन खुशियों से भर दीजिए, उसके जीवन का हर एक पल खुशियों से लिख दीजिए मेरे मालिक। रहम कर दीजिए, दया कर दीजिए, बच्चे को स्वस्थ कर दीजिए देवा। सुरेश कुमार साहू जी एंड सेबाती साहू जी की बाबा तबीयत ठीक नहीं है। इन दोनों पर कृपा करो कि ये दोनों स्वस्थ हो जाएं, हेल्दी हो जाएं और आपका आशीर्वाद भरपूर पाएं। बाबा दोनों को स्वस्थ रखना, रहम करना, दया करना, सबकी श्रद्धा की लाज रखना मेरे मालिक। और आइए अब जिनका बर्थडे है उनके लिए प्रार्थना करते हैं। तो आज अलीशा का बर्थडे है। अलीशा जी, आपको आपके जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं। साईं आपको सदा खुश रखें, हेल्दी हैप्पी रखें, आपका जीवन सदा खुशियों से भरपूर रहे, आपकी लाइफ का हर दिन बेहद खूबसूरत हो, आपकी लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ हो और जो चाहती हैं आपको वो मिले, आपकी लाइफ बहुत सक्सेसफुल हो। हमारी श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना है कि बाबा आपका हर सपना पूरा करें। भूमि जी का बर्थडे है। भूमि जी हैप्पी बर्थडे। साईं आपको भी सदा खुश रखें, हेल्दी हैप्पी रखें, आपकी भी लाइफ का हर सपना पूरा हो, हर विश पूरी हो, हर मनोकामना पूरी हो। बाबा का आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहे, ज़िंदगी में आपका हर दिन खुशियों से भरपूर हो। हम श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना करते हैं। और बच्ची परी एंड बच्ची बेबो का फर्स्ट बर्थडे है, दोनों बच्चियों का पहला जन्मदिन है। तो ही देवा इन दोनों बच्चियों पर कृपा करना, बच्ची परी और उनके और बच्ची बेबो दोनों के माता-पिता को बच्चों के जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। बच्चे लाइफ में बहुत आगे बढ़ें, बहुत सक्सेस करें, वो हर चीज़ पाएँ जो इन्होंने इनका सपना हो, इनकी लाइफ का हर दिन खुशियों से भरपूर हो, इनकी लाइफ और इनके चेहरे पर सदैव मुस्कुराहट बनी रहे। लाइफ में बहुत कुछ अच्छा करें, बहुत सक्सेसफुल बने, मालिक मालिक इनकी लाइफ में बहुत सारी सफलता वाले दिन आए, बहुत खुश रहें, हर दिन लाइफ का बेहद खूबसूरत हो। बाबा कृपा करना, दया करना, हम सबकी श्रद्धा की लाज रखना, बच्चों पर रहम नज़र करना। और शंकर देव जी एंड संचिता जी की मैरिज एनिवर्सरी है। शंकर जी एंड संचिता जी को इस शुभ दिन की ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएं। मालिक आप दोनों को सदा खुश रखें, हेल्दी हैप्पी रखें, आप दोनों का जीवन सदा खुशियों से भरपूर रहे, आपकी लाइफ का हर सपना पूरा हो। हम श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना करते हैं कि आपकी हर विश पूरी करें देवा।
जसवंत जी एंड पूर्णिमा जी की मैरिज एनिवर्सरी है। जसवंत जी एंड पूर्णिमा जी को भी हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी पूरे साईदार परिवार की तरफ से। आप दोनों की लाइफ सदा खुशियों से भरपूर रहे। आप दोनों को मालिक बहुत सारी खुशियाँ दे, बहुत सारे जीवन में खुशी के पल, हंसी के पल, वो हर पल आपकी लाइफ में आए जिसे आप चाहते हैं। आपकी लाइफ का हर सपना पूरा हो। हम श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना करते हैं कि मालिक सबको खुश रखे, आपको भी खुश रखे। और मिंटू जी की जो बिज़नेस से रिलेटेड जो भी समस्या है, हम सभी प्रार्थना करते हैं कि बाबा मिंटू जी की लाइफ खुशियाँ आए और वो उनकी लाइफ में चल रही समस्या का समाधान हो, बाबा का आशीर्वाद मिले और वो सदा सुखी रहे। देवा दया करना, रहम करना। तो चलिए बाबा के आशीर्वाद से अब आज की प्रार्थना को संपूर्ण करने के लिए श्री साईं चरणों में ही बैठकर ग्यारह वचनों का पाठ करते हैं। और माला देवी जी का कमेंट था, उन्होंने लिखा था अनुजी बाबा का शुक्राना करना। तो बहुत बहुत धन्यवाद देवा, हमारी तरफ से भी, माला देवी की तरफ से भी और सभी की तरफ से बाबा के चरणों में बार बार नमस्कार है, बार बार धन्यवाद है, बार बार। बस यही चाहते हैं देवा, इन चरणों में जगह देना, इन चरणों के करीब रखना और अच्छे बने, सच्चे बने, ईमानदारी से कार्य करें, ऐसा आशीर्वाद बनाए रखिएगा हम पर। तो चलिए ग्यारह वचनों के साथ आज की प्रार्थना को संपूर्ण करते हैं। मेरे साथ मिलकर सभी ग्यारह वचन पढ़ें, ठीक है। जो शिरडी में आएगा आपद दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर, त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरणा खाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन न मेरा झूठा होगा। आओ सहायता लो भरपूर, जो मांगा वो नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे न अन्य। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय।
बाबा की कृपा से आज की प्रार्थना संपूर्ण होती है। आइए हम सभी मिलकर आज का दिन शुरू करते हैं। आप सभी का दिन शुभ और मंगलमय हो। चलिए फिर मिलेंगे आपसे दोपहर साढ़े बारह बजे बाबा के नाम के साथ साईं दरबार में। एक साथ मिलकर बैठ के नाम जाप करेंगे और साईं साईं को पुकारेंगे और अपने मन को शांत करने के लिए साईं चरणों में बैठेंगे। ठीक है? तो आना मत भूलिएगा साढ़े बारह बजे यूट्यूब SAI DIDAR CHANNEL पर। ओके? ओम साई राम, जय जय साई राम, शुभ गुरुवार, हैप्पी थर्सडे।